हेलो, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज की इस वीडियो में। आज हम लूसेंट जीके के सबसे महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर आए हैं जो सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। पहला क्वेश्चन दिया है हमारा, ओलंपिक खेलों का आयोजन कितने वर्षों के बाद होता है? तो ओलंपिक खेलों का आयोजन जो है ये चार वर्षों के बाद होता है। प्रत्येक चार वर्ष के बाद ये ओलंपिक का खेल होता है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति जो है इसका मुख्यालय लुसान स्विट्जरलैंड में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सन 2012 में ओलंपिक कहाँ खेले, ओलंपिक का खेल कहाँ हुआ था? तो ये लंदन में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक ध्वज में कितने गोले हैं? तो ओलंपिक ध्वज में जो है पांच गोले होते हैं। एक ओलंपिक में सर्वाधिक स्वर्ण पदक जीतने वाला खिलाड़ी कौन है? तो एक ओलंपिक में सर्वाधिक पदक जीतने वाला खिलाड़ी माइकल फेल्पस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सन 2020 में ओलंपिक खेल कहाँ होंगे? तो सन 2020 में ओलंपिक खेल जो है ये टोक्यो जापान में होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सन 2012 के ओलंपिक खेलों में कांस्य पदक जीतने वाला जीतने वाली साइना नेहवाल का संबंध किस खेल से है? तो साइना नेहवाल का संबंध जो है ये बैडमिंटन से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने ओलंपिक खेलों में पहली बार किस वर्ष भाग लिया था? तो भारत ने ओलंपिक खेल में पहली वर्ष जो है वो ये सन 1900 में भाग लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक खेलों में ये तो हो गया, ओलंपिक खेलों में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन है? तो ओलंपिक खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली महिला खिलाड़ी ये कर्णम मल्लेश्वरी हैं, ये वेट लिफ्टर हैं। बैक टू दी वेदास, वेदों की ओर लौटो नारा किसने दिया था? तो वेदों की ओर लौटो ये नारा दिया था महर्षि दयानंद सरस्वती जी ने। प्रसिद्ध झंडा गीत झंडा ऊंचा रहे हमारा की रचना किसने की थी? तो झंडा ऊंचा रहे हमारा की रचना जो है श्यामलाल गुप्त पार्षद ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पशुओं में मिल्क फीवर बीमारी किसकी कमी के कारण होती है? तो पशुओं में जो है मिल्क फीवर की बीमारी ये कैल्शियम की कमी के कारण होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर के किस अंग द्वारा यूरिया को रक्त से फिल्टर किया जाता है? तो यह गुर्दे द्वारा जो मनुष्य के शरीर में यूरिया का यूरिया को रक्त से फिल्टर करता है वो गुर्दा करता है। किस एकमात्र भारतीय को अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार मिला है? तो ये अमर्त्य सेन को, प्रोफेसर अमर्त्य सेन को। भारत रत्न उस्ताद बिस्मिल खां किस वाद्य यंत्र से किस किस वाद्य यंत्र से वादन से विख्यात रहे हैं? तो ये शहनाई से रहे हैं बिस्मिल खां। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? तो ये चक्रवर्ती श्री राजगोपालाचारी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस एकमात्र भारतीय को अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार मिला है? तो ये हो गया आपका। भिलाई इस्पात संयंत्र का निर्माण किस देश के सहयोग से किया गया था? तो ये रूस देश के सहयोग से किया गया था भिलाई इस्पात संयंत्र का निर्माण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तरी ध्रुव में भारत के अनुसंधान केंद्र का नाम क्या है? तो इसका उत्तरी ध्रुव में हिमाद्री है। विश्व में माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन थी? तो जापान की जुनको तबेई। पीलिया किस अंग का रोग है? तो पीलिया जो है यकृत लीवर का रोग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्रव सभी दिशाओं में समान दाब पारित करता है, यह कथन किस नियम से संबंधित है? यह पास्कल के नियम से संबंधित है कि द्रव जो है सभी दिशाओं में समान दाब पारित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्लोरोफिल का खनिज घटक क्या है? तो क्लोरोफिल का जो खनिज घटक है ये मैग्नीशियम है। तो इस वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा, चूँकि ये आपके सभी एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एलपीजी गैस में क्या होता है? एलपीजी गैस में जो है ये ब्यूटेन होता है और इसका फुल फॉर्म होता है लिक्विड पेट्रोलियम गैस। किसने सर्वप्रथम अशोक के अभिलेखों को पढ़ा? तो जेम्स प्रिंसेप ने अभिषेक के अभिलेखों को पढ़ा था अशोक के। किस बौद्ध भिक्षु के प्रभाव में अशोक ने बौद्ध धर्म ग्रहण किया था? तो ये उपगुप्त के बौद्ध भिक्षु के प्रभाव में अशोक ने जो है बौद्ध धर्म ग्रहण किया था। कौन सा मुगल बादशाह अशिक्षित अशिक्षित था? तो ये अकबर था, ये जो है अशिक्षित था। अमृतसर की स्थापना किसने की थी? तो अमृतसर की स्थापना जो है ये गुरु रामदास ने की थी। गदर पार्टी का संस्थापक कौन था? गदर पार्टी के संस्थापक जो ये लाला हरदयाल थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिख इतिहास में लंगर प्रथा किसने शुरू की? तो ये गुरु अंगद देव ने जो है ये सिख इतिहास में जो लंगर प्रथा का शुभारंभ किया था। सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? तो सबसे प्राचीन वेद आप लोग जानते हैं कि ऋग्वेद है। किस सुल्तान ने अपनी राजधानी दिल्ली से दौलताबाद स्थानांतरित की थी? तो ये मोहम्मद बिन तुगलक ने की थी। प्रथम पंचवर्षीय योजना कब प्रारंभ हुई? तो प्रथम पंचवर्षीय योजना जो है ये उन्नीस सौ इक्यानवे में प्रारंभ हुई थी। ये हर एग्जाम में लगभग पंचवर्षीय योजना से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चीनी यात्री ह्वेनसांग ने किस विश्वविद्यालय में अध्ययन किया? तो ये नालंदा विश्वविद्यालय में इसने अध्ययन किया था ह्वेनसांग ने। कौन सा रक्त समूह सर्वदाता कहलाता है? तो ओ।
मनुष्य के शरीर में कितनी हड्डियां होती हैं? तो ये आप लोग जानते हैं कि 206 होती हैं। सूर्य के प्रकाश से कौन सा विटामिन प्राप्त होता है? तो सूर्य के प्रकाश से जो है ये विटामिन डी प्राप्त होता है। मादा इन्फ्लुएंज मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से कौन सा रोग होता है? तो ये मलेरिया रोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? तो टेलीफोन का आविष्कार जो ये अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने किया था। प्रकाश की गति कितनी होती है? तो तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड होती है प्रकाश की गति जो होती है। पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगाती है या सबसे पहले किसने बताया था? तो पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगाती है सबसे पहले कापरनिकस ने बताया था। बस आज की वीडियो इतना ही। तो चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को पूरा देखिएगा। धन्यवाद।